कि आपके अज़ा से हम लोग का धुर बन गया और हम लोग अच्छे पहले कहा रहते थे पहले जी मठी का कच्छा मताम था अभी पक्का घर हो गया कितना समय हुआ एक साल हो गया एक साल हो गया बच्छों को अच्छा लगता है सब मोशीबर चली गई हमारे पहले सार बहुत दुखत बात है कि हमारे पास जोपडी थी जोपडी में लेकर बच्छों को पानी बरस्ता था तो इह बीखते उधर बीखते थे आप जोपडी डूपघ चाहों का भी परसानी रहती थी अब जह हुम हमें पता चला तो हम आवास आवाज दुड़ा आपिस से इंधरे और जो हमारे आवाज बन गया घर पक्का मकान बन गया हमारे परिवार अच्छे अच्छे से जिए कितने पैसे मिले सरकार की तरफ से आपको अच्छे से बना के बिजली पानी में सब कर लिया है सरकार की तरफ से मदद मिली और हम घर बना लिया और इस समय अपने बच्छों को पढ़ाते हैं अच्छे सफाइका कैसे करते सपाइका गर्मे से निकाल के बहर भी बहुत आते हैं सब लोग बच्छाइब लोग आते हैं बटोर के एक कुड़े दान रखार आता है उसी में पुड़ा डालते हैं और टाली वाले आकर के ले जाते हैं किसी को पैसा देना पड़ा का रिश्वत नहीं किसी की सिफारिश लगानी पड़ी किसी को यह कहना पड़ा मैं यह जात वाला हूं मेरा जात होगा तो पैसा मिलेगा वो जातों तो नहीं मिलेगा कि हिंदु मुसलमान का बेद करते हैं क्या कोई बेद करते हैं क्या अगड़े हैं पिछड़े हैं डलीत है ऐसा करते हैं क्या सरकार के पैसे भी बेदभाव के बिना मिलते हैं पक्का पक्का सर पक्का अच्छा को आप लोग से घर मिला हमारा बन गया बहुत अच्छा लगता है अब नहीं तो पहले तो घर में पानी चले जादरल साब और सामने वाला देखके बहुत हासा थरिया लेकिए जब छोपी सब लोग हास हैं कपड़ा उपड़ा सभी जात रहाल अब बहुत ठंडी भी लगत रहाल अब एक टाइम तब ठंडी में बहुत अच्छा लगता साब गैस का चुला है और अब खानावाना समय पर पक जाता है अब स्कूल बच्चे स्टाइन से बना लिए रोज क्या पकात अच्छे सबाही हम पहले तो चुवत बहुत कितना टाइम लगा गर बनाने में अच्छा महिना में पुड़ा तयार हुए अच्छा लगा तो सब लोग देखने के लिए आते हैं कैसा अच्छा सबाहू हूं के तू सब पक्का मरहत रहा हूं हम तब हाई मरहत रहे हमके अच्छा लगाते हैं सारनात्म पैसा मिला कैसे मिला क्या हुआ हुआ हम लिये थे उसको समय से किस्त भट दिये हैं हमारा क्रेडिट अच्छा था था बीस अजार रुपे और ले लिये हैं अब कारोबार हमारा बहुत अच्छा चल ला है जितना हम आप लोगों के धन्यवाद करें उतना ही कम आपने जो प्रेड़ दिये हमको के स्वावलंबी बनना है उसमें हमने एक पहले छोटी सी फैक्टरी बनाई थी आज हमारी छे फ्लोर के फैक्टरी है जिसमें कम से कम 400 से 500 वरकर काम करते हैं जिसमें आधी महिलाए हैं और इसमें हमने साड़ी के कारोपार को न सिर्क अपन लंबी होने के लिए फ्रेरित किया जब लागडाउन लगा तो उसमें हमें 10,000 का लोन मिल गया सर आप उसमें हम पहले पैसे कहां से लेते थे पैसों की जरोस परई तो क्या करते हैं पहले पैसा लेते थे सर वह कहां में छोटे-छोटे दस मैला का 12 मैला का मीटिंग बनता शुआतम पाजर जर सर आटगं कौर आज डिम पर पहले थे घर जाज तो पैसा में रते हैं और उस जब करते हम आगया हम सॉवर का तो सर मैं सचिन भट और मैं बनारसमी रहता हूँ जब यह लॉक्डाउन लगा उसके बाद पेपर से लेकर के डियासी ओफिस तक में मुझे इसके बारे में काफी सारी जानकारी बिले और उसमें मुख्यमुत्री युवास और योजना के बारे में बताएगे जिसमें की सबसीड बहुत जादा है और उसको मैंने यूज करके आज सर मेरा मैनुफेक्शिंग यूनीट है है हम लोग जो गाव में जो लोग अभी हैंड वॉष सावुन में यूज कर पाते थे आज हम उनको लिक्विड हैंड वॉष इस्तमाल करने के लिए प्रीड करते हैं आपका सपना प आज़ करता है अब मैं अपना कफ़ाग फूद मनुफेक्शर करना चाट करते हूं कर दो अब मया अपने अपने धंडे को ऴीजनत में लगा एं लोगों से ने करने के लिए कहता हूं अफुट करता हूं हम भी अपनी बेटियों को यूमी आइम्तियों कराना चारे मेरी बे आज गरीबों के अशरवाद बने रहें, तो हम और काम करेंगे बहुत मदद मिली, आप जैसा सर्जी नपाड़े कोई आया और अभी आएगा